राधे कृष्णा फ्रेंड्स, आज बनाना सिखा रही हूँ जीरो नंबर के कान्हा जी के वुलन का ड्रेस का बेस, जिसके लिए सबसे पहले हम इस तरह से नोट लगा लेंगे। क्रोशिया और वूल की हेल्प से हम इसमें चेन्स डालेंगे। मैंने यहाँ पे फोर्टीन चेन्स ली है क्योंकि मुझे कान्हा जी के लिए बारह जो है क्रोशिए से स्टार्ट करनी है चोली। तो इस तरह से ये देखिए, ये चौदह चेन्स मैंने ले ली है। अब हमने तीन चेनें स्किप करनी है और इलेवेंथ चेन में हमने हाफ डबल क्रोशिया लेना है। जो क्रोशिया हुक है उसके ऊपर एक इस तरह से एक वूल लेंगे और देन अगेन चेन में से निकाल के एक वूल लेंगे, थ्री को हम वन में कन्वर्ट करेंगे। इसी तरह हमने एंड तक कर लेना है। तो लास्ट में हमारे पास बारह डबल हाफ डबल क्रोशिया आ जाएंगे। सेकंड लाइन में हमने दो चेन से स्टार्ट करना है। अगेन उसी सेम चेन में हमने एक और डबल क्रो हाफ डबल क्रोशिया लेना है। सेकंड चेन में भी दो बार हाफ डबल क्रोशिया लेना है। इसमें हमने सभी चेन्स में दो दो टाइम्स हाफ डबल क्रोशिया लेके कंप्लीट करना है। थर्ड चेन में हमने क्या करना है, दो हाफ दो चेन्स ली, नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया, उससे नेक्स्ट में एक हाफ डबल क्रोशिया, फोर चेन्स में हमें एक एक हाफ डबल क्रोशिया लेना है। देन फोर चेन्स को हमें स्किप करना है स्लीव्स के लिए, जिससे शोल्डर्स पहनाए जा सके। देन हमें एट चेन्स में हाफ डबल क्रोशिया लेना है, फोर को स्किप करना है, फोर में अगेन हाफ डबल क्रोशिया लेना है, जिससे दोनों पासे शोल्डर रह जाएंगे, मिड में बैक का पार्ट आ जाएगा। अब हम फोर्थ राउंड में क्या करेंगे, टू चेन्स लेंगे। अब हम सारी ही चेन्स में one one half double crochet निकालेंगे। तो ये देखिए, ये चोली पार्ट बन के रेडी हो चुका है। अब हम स्टार्टिंग में स्लिप स्टिच लेंगे, दोनों जो चोली के पार्ट्स हैं उनको ज्वाइन करेंगे स्लिप स्टिच की हेल्प से। अगेन हम स्लिप स्टिच लेंगे। स्लिप स्टिच लेते हुए हमें शोल्डर तक आ जाना है। थ्री फोर स्लिप स्टिचेस आपकी लगेंगी। ये देखिए, हम शोल्डर तक आ गए हैं। शोल्डर तक आने में हमें फोर स्लिप स्टिचेस लगी हैं। अब हम थ्री चेन्स लेंगे। पहले हम टू चेन्स ले रहे थे, अब थ्री लेंगे। सेम स्टिच में एक डबल क्रोशिया निकालेंगे। नेक्स्ट चेन में भी दो टाइम डबल क्रोशिया निकालेंगे। अब ये पूरी रो हम दो दो टाइम डबल क्रोशिया निकाल के कंप्लीट कर लेंगे, जिससे कि घेरा बनके रेडी हो जाएगा। क्योंकि घेरे के लिए हमें ऑब्वियसली थोड़ा आ, वो चाहिए, फ्लेयर चाहिए, तो हम इसीलिए two two times double crochet निकालेंगे। नेक्स्ट राउंड में हम थ्री चेन से राउंड स्टार्ट करेंगे। उससे नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया और थर्ड चेन में हम दो डबल क्रोशिया निकालेंगे। इसमें हम दो टाइम से एक एक डबल क्रोशिया, थर्ड में दो डबल क्रोशिया, इसी तरह से हम ये राउंड कंप्लीट कर लेंगे। थ्रेड को कट कर देंगे स्लिप स्टिच लेने के बाद। तो ये देखिए, ये बेस बन के रेडी हो चुका है। ये है जीरो साइज।